नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel JIGYASA SOLUTION में स्वागत है। आज इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप अपने फ़ोन की मदद से Google ads कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। यदि आप भी Google ads लगाना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में पफिन ब्राउज़र डाउनलोड कर लेना, क्योंकि हम यहाँ पर इस ब्राउज़र का यूज़ करेंगे। नॉर्मल क्रोम ब्राउज़र आजकल Google ads में बहुत अटकता है, इसलिए हम इस ब्राउज़र का यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। सबसे पहले आपको इसको ओपन करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने Google ads account को ओपन कर लेना है। यदि आपको Google ads account बनाना नहीं आता तो हमारे चैनल पर इसका भी वीडियो है, आप वहाँ से सीख सकते हैं कि Google ads account कैसे बना सकते हैं। ये सब करने के बाद ये आपके सामने देखिए Google ads का डैशबोर्ड कुछ इस तरह से खुल जाता है। अब यहाँ पर आपको ऐड बनाना है, तो हम यहाँ पर सबसे पहले देखो न्यू कैंपेन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद देखिए ये आपसे पूछ रहा है कि आपका कैंपेन का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो आपको यहाँ पर create a campaign without goal guidance को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च जो ये आ रहा है सर कैंपेन टाइप, उसमें आपको सर्च सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ये नीचे पूछेगा कि आप यहाँ पर select the result that you want to get the campaign, मतलब इससे आप क्या चाहते हो, फ़ोन कॉल्स, ऐप डाउनलोड या वेबसाइट विजिट। तो हम यहाँ से वेबसाइट विजिट चाहते हैं, तो हम इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और अपने यहाँ पर वेबसाइट का लिंक डाल देंगे, जो भी है। मैं यहाँ से अपनी वेबसाइट का लिंक डाल देता हूँ, W W dot tech reels dot in, tech reels dot in. उसके बाद ये आपसे अपने कैंपेन का नाम, नाम पूछ रहा है, आपको यहाँ नाम डाल लेना है। मैं यहाँ पर क्रिप्टो नाम डाल देता हूँ, मेरे कैंपेन का नाम बेसिकली क्रिप्टो है, तो मैं ये यहाँ एंटर कर देता हूँ। उसके बाद आपको सिंपली कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद ये आपसे यहाँ पर बिडिंग स्ट्रेटजी पूछ रहा है, आप यहाँ पर क्या बिडिंग स्ट्रेटजी रखना चाहते हैं, तो हम बाई डिफ़ॉल्ट यहाँ पर क्लिक से रखेंगे, तो इस ऑप्शन को नहीं छेड़ेंगे और सीधा नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये पूछ रहा है कैंपेन सेटिंग, ये देखिए कि आप अपना ऐड किन किन नेटवर्क पर शो करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर ये जो सर्च नेटवर्क और डिस्प्ले नेटवर्क है दोनों को यहाँ से अनटिक कर देना है। हम दोनों पर ही अपना ऐड शो नहीं करवाना चाहते हैं, हम सिर्फ अपना ऐड गूगल सर्च में दिखाना चाहते हैं। उसके बाद ये आपसे यहाँ से लोकेशन का पूछेगा कि आप कहाँ कहाँ दिखाना चाहते हैं ऐड, तो आप यहाँ से पर्टिकुलर कोई स्टेट, डिस्ट्रिक्ट या कोई भी लोकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ से इंडिया सेलेक्ट करूँगा, मेरा ऐड इंडिया में दिखना चाहिए। उसके बाद ये आपसे पूछ रहे हैं कि आपकी ऑडियंस किस लैंग्वेज की होनी चाहिए, तो आप यहाँ पे इंग्लिश या Hindi कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपकी दोनों है तो आप दोनों सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बाई डिफ़ॉल्ट इंग्लिश रहने दूंगा क्योंकि मुझे इंग्लिश ऑडियंस को टारगेट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद ये कह रहा है गेट कीवर्ड सजेशन, मतलब आपको यहाँ पर कीवर्ड ऐड करना है सिंपली।
अब आपको यहाँ पर एंटर कीवर्ड जो ये ऑप्शन आ रहा है, अब आपको जितने भी आपके कैंपेन से रिलेटेड कीवर्ड है वो सब आपको यहाँ ऐड करना है। जैसे मैं यहाँ डाल देता हूँ crypto news, how to buy NFT, what is MetaMask, NFT क्या है, ये सारे कीवर्ड मैं यहाँ पर कुछ कुछ ऐड कर देता हूँ जो मेरे कैंपेन से रिलेटेड है। आप यहाँ पर कितने भी कीवर्ड ऐड कर सकते हैं, इसकी यहाँ पर कोई लिमिट नहीं है। उसके बाद देखिए नीचे आपके यहाँ पर ऐड कॉपी का ऑप्शन आ रहा है, जहाँ पर ऐड कॉपी बना सकते हैं इसको देख के। ये देखिए आपको यहाँ पर पूरी अपनी ऐड कॉपी रेडी कर देनी है। ये आपसे पहले यहाँ पर यूआरएल पूछ रहा है, आपको यहाँ लिंक डाल देना अपनी वेबसाइट का, वही W W dot tech reels dot in, tech reels dot in. उसके बाद ये कह रहा है कि आपको यहाँ पर हेडलाइन ऐड करनी, तो हम फर्स्ट हेडलाइन यहाँ ऐड करेंगे what is crypto. उसके बाद हम यहाँ अपनी सेकंड हेडलाइन डालेंगे how to sell NFT, how to sell and buy NFT. हम यहाँ थर्ड हेडलाइन ऐड करेंगे मेटामास्क वॉलेट ऑफर। हमने ये तीन यहाँ से हेडलाइन ऐड कर दी है। देखिए हमारी ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रही है। ये देखिए आपको यहाँ पर साइड में दिख जाएगा। अब हम यहाँ पर डिस्क्रिप्शन ऐड करेंगे अपने इस ऐड के लिए, वो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। दो मिनिमम डिस्क्रिप्शन ऐड करना ज़रूरी है, हम डालेंगे today latest crypto news, first डाल ले today latest crypto and NFT news, और सेकंड हम डाल लेंगे how to sell NFT on MetaMask, on MetaMask. उसके बाद आपको यहाँ पर डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ये देखिए हमारा ऐड कुछ इस तरह से बन के रेडी हो चुका है। ये देखिए आपका ऐड कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अब हमें यहाँ पर सिंपली नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पर। उसके बाद ये आपसे यहाँ पर कह रहा है साइट लिंक एक्सटेंशन आप क्या ऐड करना चाहते हैं, तो फिलहाल हम इस ऐड में कोई ऐड नहीं करेंगे, तो हम इसको ऐसे इग्नोर मारेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये कह रहा है कि आपका एक दिन का डेली का बजट आप कितना सेट करना चाहते हैं वो आप यहाँ से कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक दिन का डेली का बजट पाँच सौ रुपये सेट करूँगा, तो यहाँ पाँच सौ रुपये ऐड कर दूँगा। आप अपने कैंपेन के हिसाब से कितना भी ऐड कर सकते हैं, पर आपको मिनिमम देख लेना कि क्या सही रहेगा। मेरे हिसाब से पाँच सौ यहाँ पर सही रहता है मिनिमम। उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
उसके बाद ये आपको यहाँ पर रिव्यू your campaign का ऑप्शन आ रहा है। आपको यहाँ पर सबसे नीचे पब्लिश कैंपेन का ऑप्शन दिखाई देगा, नीचे है ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं। ये देखिए आपको सबसे नीचे पब्लिश कैंपेन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप पब्लिश के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपका यहाँ से Google ads ये पब्लिश हो गया है। अब गूगल इस गूगल के अंडर व्यू में चला गया, वहाँ से गूगल इसको चेक करेगा और इसके बाद में इस ऐप को ऐड को पब्लिश कर देगा या अप्रूव कर देगा। ये देखिए आपका यहाँ से ऐड बन के रेडी हो चुका है। हम यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपका ऐड, ये देखिए ऐड एक्सटेंशन, यहाँ पर ऐड, ये देखिए अभी हमने जो ये ऐड बनाया है ये वो ये रहा, अभी अभी पेंडिंग और अंडर रिव्यू में। देखिए ये बाद में अप्रूव हो जाएगा, तब हमें यहाँ पर अप्रूव का ऑप्शन दिखाई देगा कुछ इस तरह से। हम इस तरह से Google ads बना सकते हैं। यदि आप भी अपना कोई Google ads बनाना चाहते हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। उम्मीद है कि आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।